चंदन एक गरीब सफ़ाई वाला था। जहाँ भी उसे साफ़ सफ़ाई का काम मिलता, वो पहुँच जाता था। वो भगवान कृष्ण का बहुत बड़ा भक्त था। वो सदैव कृष्ण मंदिर में जाकर उनकी भक्ति और पूजा किया करता था और आस लगाकर रहता था कि एक न एक दिन भगवान कृष्ण उसके दुख अवश्य दूर करेंगे। एक दिन काम की तलाश में चंदन घर से निकलने लगा तो उसकी पत्नी रमा बोली, सुनो जी, कल सेठ जी आए थे और घर का किराया मांग रहे थे। दो दिन की मोहलत देकर गए हैं और कह रहे हैं कि अगर पैसे नहीं दिए तो इस बार घर खाली करना पड़ेगा। क्या करें? आप कुछ कीजिए ना।
मैं जा रहा हूँ देखता हूँ कहीं पर दिवाली की साफ़ सफ़ाई का कोई काम मिल जाए।
चंदन घर से निकल पड़ता है। रास्ते में उसे एक पुराना मित्र जगदीप मिल जाता है।
अरे चंदन, हैं? बड़े दिनों बाद मुलाकात हुई, हैं? और कैसे हो?
आ, मैं ठीक हूँ। तू आजकल क्या काम कर रहा है?
मैंने अरे मैंने एक ठेका पकड़ा हुआ है सड़क के सीवर की सफ़ाई का। आ, वहीं पर थोड़ा व्यस्त हूँ।
आ, कितने पैसे मिल जाते हैं इस काम के?
पैसे तो अच्छे हैं, हैं? दस हज़ार में सौदा तय हुआ है पर आज मेरा साथी गाँव चला गया तो उसी तलाश में हूँ कि कोई आदमी मिल जाए तो दो हज़ार रुपए तक दे दूँगा मैं उसे।
आ, मैं भी काम की तलाश में ही निकला था। अगर तू कहे तो इस काम में मैं तेरी मदद कर सकता हूँ। तू इसके बदले दो हज़ार रुपए मुझे दे देना।
ठीक है फिर चार दिन का काम है तू दो हज़ार रुपए ले लेना।
चंदन अगले दिन से जगदीप के साथ सीवर की सफ़ाई का काम करने लगा। एक दोपहर जब वो सीवर की सफ़ाई कर रहे थे अचानक,
देखकर हाँ संभल कर चंदन गहराई ज़्यादा है यार।
तभी चंदन का पैर सीवर में फंस जाता है।
चंदन मेरे भाई ये तो तुम्हारा पैर पूरा जख्मी हो गया।
जगदीप चंदन को डॉक्टर के पास ले जाता है और उसकी मरहम पट्टी करवा कर घर ले आता है।
भाभी जी ये चार हज़ार रुपए रखो दिवाली का त्योहार है बच्चों के काम आएँगे। चंदन की मरहम पट्टी करवा दी है कुछ दिन घर पर आराम करेगा तो ठीक हो जाएगा है?
जगदीप मेरे भाई तेरे जैसा मित्र प्रभु कृष्ण सबको दे।
जगदीप चार हज़ार रुपए की मदद करके चला जाता है। तभी सेठ अपना किराया वसूलने आ जाता है।
ये चार हज़ार रुपए तो अब मेरे खाते में ही जाएँगे हैं।
सेठ जी मेरे पैर में गहरा घाव आया है। अब कुछ दिन मैं काम पर नहीं जा पाऊँगा। कृपया करके इन पैसों में से दो हज़ार रख लीजिए बाकी मैं आपको दिवाली के बाद चुका दूँगा।
सेठ जी, कुछ तो दया कीजिए। रूही और सागर ने कल से कुछ नहीं खाया है।
तो इसमें मैं क्या करूँ, हैं? मेरे भी बाल बच्चे हैं। तुम लोगों पर लौटाता रहा तो हो गया मेरा कल्याण। अगले महीने आऊँगा, किराया तैयार रखना।
बेचारी रमा और चंदन दोनों फूट फूट कर रोने लगते हैं। तुम तो भगवान कृष्ण की इतनी भक्ति करते हो, फिर उन्हीं से कहो ना जी कि हमारी प्रार्थना क्यों नहीं सुनते। हमारे दोनों बच्चे रोज़ाना भूख से बिलखते रहते हैं, फिर वो क्यों पुकार नहीं सुनते? चंदन की आँखों में आँसू थे, तभी कोई द्वार खटखटाता है। सागर, जरा देख तो द्वार पर कौन है।
माँ, कोई बूढ़े बाबा हैं। बेटी, ये मेरी चप्पल जरा टूट गई है तो पैर नाली में आ गया। क्या तुम धुलवा दोगी?
हाँ हाँ बाबा, रुको, मैं पानी लाती हूँ। रूही बेटा, जरा लोटा भरकर पानी तो ला। ये लो बाबा, आराम से कीचड़ साफ़ कर लो और ये चप्पल पहन लो। थोड़ी पुरानी है, मेरे पति पहनते हैं इस चप्पल को, पर अभी तो
क्या हुआ बेटी? तुम रो क्यों रही हो?
बाबा, ये मेरे पति है। कुछ दिन पहले ही पैर में गहरा घाव आ गया था, पता नहीं कब ठीक होंगे। रमा उन बूढ़े बाबा को सारी बात बताती है।
बेटी, ये गोवर्धन भगवान की छवि है। गोवर्धन भगवान की पूजा करके घर में अन्नकूट का भोग बनाना। भगवान गोवर्धन अपने आप तेरी सारी मनोकामनाएँ पूरी कर देंगे और सभी दुखों को हर लेंगे।
पर बाबा, मैं कैसे गोवर्धन पर अन्नकूट का भोग बनाऊँ? मेरे पास तो इतने भी पैसे नहीं कि बच्चों को भोजन खिला सकूँ।
चिंता मत कर बेटी, मेरे पास ये कुछ सब्ज़ियाँ हैं तो इससे अन्नकूट का भोग बनाना और भगवान कृष्ण को और गोवर्धन भगवान को भोग लगाना। वो तो प्रेम के भूखे हैं, भक्त के हाथों से बना भोग प्रेम से खाते हैं।
इतना कहकर वो बूढ़े बाबा वहाँ से चले गए और फिर रमा ने गोवर्धन पूजा के दिन भगवान गोवर्धन का ध्यान किया और उनकी पूजा की। और वो बाबा जो उसे सब्ज़ियाँ दे गए थे, अन्नकूट की सब्ज़ी बनाकर भोग लगाया।
हे कृष्ण मुरारी, मैंने हमेशा आपकी भक्ति की है। मेरी सहायता करो ताकि मैं अपने परिवार का पालन पोषण कर सकूँ।
भगवान गोवर्धन, आपकी छाया में तो पूरे द्वारका को सुरक्षा मिली थी। आपने उनकी रक्षा की थी। हमारी भी सहायता कीजिए प्रभु।
तभी दरवाजे पर जगदीप आ जाता है।
अरे चंदन तेरे लिए खुशखबरी लेकर आया हूँ भाई। सबसे पहले मुँह मीठा करा हाँ।
भैया, थोड़ी सी शक्कर के साथ ये अन्नकूट का प्रसाद आप भी लीजिए।
चंदन वो मैंने तुझे बताया था ना कि एक नौकरी के लिए मैंने बात की थी, हैं? दस हज़ार रुपए महीने पर, हैं? तेरी और मेरी दोनों की एक ही जगह नौकरी की बात करके आ रहा हूँ। कम से कम तुझे तो सहारा मिलेगा। आ, मैंने उन्हें बोल दिया है कि तेरी तबीयत अभी ठीक नहीं है, है? तो तू अगले महीने से नौकरी पर जाना शुरू करेगा, है कि नहीं?
जगदीप, तू तो मेरे लिए बिल्कुल वैसा मित्र बनकर आया है जैसे भगवान कृष्ण सुदामा के घर आए हों। तूने मेरी मुश्किल आसान कर दी। अब कम से कम दस हज़ार रुपए माह की नौकरी करके मैं अपने बच्चों को भूखा तो नहीं सुलाऊँगा। हे गोवर्धन भगवान, आपकी जय हो।
भगवान गोवर्धन के आशीर्वाद से चंदन और रमा के दुख दूर हो जाते हैं। चंदन की नौकरी पक्की हो जाती है। ईश्वर यदि जगदीप जैसा मित्र सभी को दे तो शायद इस दुनिया में कोई भी बैरी ना रहे। और फिर धीरे धीरे चंदन और रमा के परिवार के सारे दुख गोवर्धन भगवान, यानी कि कृष्ण मुरारी हर लेते हैं। और उस दिन एक गरीब की गोवर्धन पूजा साकार हो जाती है।